हेलो स्टूडेंट, फिजिक्स की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है फिजिक्स की प्रश्न बैंक यूनिट नंबर दो के लेसन नंबर तीन, धारा विद्युत से तीन अंक वाले क्वेश्चन में से क्वेश्चन नंबर पाँच के आंसर को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है धारा और इलेक्ट्रॉनों के अपवाह वेग, जिसे अनुगमन वेग भी बोलते हैं, इनमें संबंध स्थापित करना है। अब ये अनुगमन वेग क्या होता है? जब विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है तो चालक में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में एक औसत वेग से क्या करते हैं, गति करने लगते हैं, जिसको बोलते हैं अनुगमन वेग, और इसकी वैल्यू होती है ten to the power minus four metre per second. ठीक है, तो अब देखते हैं कि माना कि किसी चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद या अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन मान ली और इलेक्ट्रॉनों का जो अनुगमन वेग है वी डी मान लिया है। तो जो टी सेकेंड है, टी सेकेंड के अंदर चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद से बहने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मतलब चालक के अनुप्रस्थ काट से टी सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन बह जाएंगे, उनकी जो संख्या है उसका फार्मूला था बराबर ए अनुप्रस्थ काट इंटू इलेक्ट्रॉनों की संख्या इंटू अनुगमन वेग इंटू समय, जितना समय हमने लिया है। तो ये फार्मूला का A N V D T. अब क्या करेंगे, यदि इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना मान ले, ई मान ले, तो यही की लाइन लिखना आपको, इलेक्ट्रॉन की जगह सिर्फ आवेश कर देना है। तो टी सेकेंड में चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद से बहने वाले और इलेक्ट्रॉनों की जगह आवेश कर दो, आवेशों की संख्या। ठीक है, तो आवेश है तो बस इस फार्मूले में आपको आवेश मतलब ई का क्या करना, मल्टीप्लाई करना है। तो क्यू बराबर हो गया आवेश, ए का ए, एन का एन, वी डी का वी डी, टी का टी, और सिर्फ यहाँ पे आवेश की जगह हमने क्या कर दिया, ई कर दिया। तो ये फार्मूला यहीं से पुट हो गया। ठीक है, अब जानते हैं कि क्या जानते हैं हम कि धारा जरा बराबर होता है आवेश बटे में क्या होता है समय, मतलब आवेश प्रवाह की दर को ही क्या बोलते हैं, धारा बोलते हैं। तो आई बराबर होता है क्यू बटे में टी। चूंकि हमारे पास क्यू की वैल्यू है तो इस क्यू की वैल्यू हम समीकरण में रख देंगे, तो समीकरण में क्यू का मान रखने पर तो यहाँ पर आई का आई हो गया, बराबर का बराबर, क्यू की जगह हो जाएगा A N V D T E, तो ये लिख दिया A N V D T E और बटे में टी हो गया, बटे में टी हो गया। ठीक है, अब ऊपर भी टी है नीचे भी टी है, तो ये टी से वाला टी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो जो बचा है वो हम लिख देंगे। तो आई का आई लिख दिया, बराबर का बराबर, ए का ए, एन का एन, वी डी का वी डी, टी कट गया तो ई का ई, तो हमारा बचा आई बराबर A N V D E. यही धारा और अनुगमन वेग में क्या है, संबंध है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.